मुकाबला है पाकिस्तान बनाम कनाडा एंड ये फिर से खेला जाएगा at the Nassau stadium in New York. एक और एक्साइटिंग गेम हम यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हैं क्योंकि कनाडा हरा के आ रही है आयरलैंड को इस मुकाबले में, वाइल दूसरी तरफ पाकिस्तान हार चुकी है हमसे वर्सेस इंडिया। तो ये गेम मस्ट विन है इनके लिए, या तो जीतेंगे या तो बाहर जाएंगे। तो let's see, बहुत ही अच्छा मुकाबला यहाँ पे हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। एंड चलते हैं सीधा towards the preview for this game. मेरी विन प्रेडिक्शन इस गेम में पाकिस्तान की तरफ, I think desperate होंगे कमबैक करने के लिए एंड बॉलिंग कंडीशंस इन्हें सूट करने चाहिए। पता नहीं बैटिंग में चेस कर पाएंगे या नहीं, कुछ कह नहीं सकते, बट एक्सपेक्ट uh, कर रहा हूँ कि एक कमबैक तो करेंगे इस गेम में, क्योंकि अगर इनके सामने भी हार गए तो फिर तो लानत ही है इन पे, और क्या कह सकता हूँ मैं। मिनी जीएल्स पे फोकस करेंगे, जैसे मैंने कहा, इसलिए नहीं क्योंकि एक वन साइडेड गेम एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, इसलिए क्योंकि इतने सारे बॉलर्स गेम में आ रहे हैं कि आप किसको छोड़ोगे, वही वहां पे एक कंसर्न रह जाता है। तो मिनी जीएल्स एंड हम जीएल रोटेशंस पे भी फोकस करेंगे जब हम टीम बनाएंगे। स्मॉल लीग्स अगर आप खेल रहे हो तो MyMaster11 पे खेल सकते हो, 50,000 का गिव भी चल रहा है इस मैच में वहां पे, तो जाके ज्वाइन कर लीजिएगा। एंड ओपिनियन ट्रेडिंग पे बहुत सारे पैसे कमा रहे हैं हम Real11 पे। लास्ट कुछ गेम्स के मैंने स्क्रीनशॉट्स भी शेयर किए, एक मेथोडिकली आप खेलोगे तो आपको मजा आएगा, क्योंकि गेम सारे इतने सारे ट्विस्ट कर रहे हैं, एक टीम की तरफ भी दूसरी टीम की तरफ भी, तो दोनों साइड आपको एंट्री लेने का वहां पे मौका मिल जाता है। एंड Exchange22 पे रुपीज हंड्रेड रियल कैश अभी साइन अप कर लीजिए। अगर इन्वेस्टमेंट लीडर बोर्ड में पार्टिसिपेट नहीं किया, MyMaster11 पे बिल्कुल कर सकते हैं। ऐप का लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। एंड Exchange22 पे नो लॉस लीग है, रुपीज हंड्रेड रियल कैश आपको मिल रहा है एज सुन एज आप साइन अप कर लेते हैं, तो जाके साइन अप करिए एंड मजा आया ऐप पे, तो बिल्कुल आप खेल सकते हैं। अब चलते हैं towards the tactical corner in this game, Canada versus Pakistan. बात करें पहले कैनेडियन साइड की, तो यहाँ पे एरन जॉनसन एंड धालीवाल में इनके पास एक्सप्लोसिव ओपनिंग पार्टनरशिप है, बट क्या ये इस क्वालिटी ऑफ बॉलिंग के सामने लास्ट करेगी, वो एक की क्वेश्चन है। आयरलैंड के सामने भी कुछ अर्ली विकेट्स गए इनके, इनका जो मिडिल ऑर्डर है उनका की होगा विद परगत सिंह, निकोलस कर्टिन जो I think इनके बेस्ट बैटर है, एंड मोवा जो ठीक ठाक खेलते हैं, ये भी इंडियन डोमेस्टिक क्रिकेट खेल चुके हैं। फिनिशिंग ऑर्डर में इनके पास है दिलप्रीत सिंह बाजवा जो कुछ खास इंपैक्ट बना नहीं पाए, डिलन हेलिंगर जो बॉल के साथ अब अब तक ज्यादा काम कर चुके हैं, ये कंडीशंस उन्हें सूट करेंगे। तो विद द बैट एक कंसर्न है, बट मुझे लग रहा है कि अगर ये पहले बॉलिंग करते हैं तो ये गेम काफी एक्साइटिंग हो सकता है, क्योंकि आप इनके बॉलिंग की बात करें तो कलीम सना एंड जेरेमी गॉर्डन में दो इफेक्टिव पेसर्स है, स्पेशली जेरेमी गॉर्डन एक टॉल पेसर है and back of a length इनका नेचुरल लेंथ है, and same for Dylan Helinger, दोनों की natural pace back of a length है जो ये पिच को सूट करेगी। एंड सिद्दीकी एंड साद बिन जफर में जो दो ऐसे बॉलर्स हैं जो एकदम शार्प लाइंस डालते हैं, शार्प स्पिनर्स हैं एंड पिच से ग्रिप पाने की भी कोशिश वो करते हैं, तो आई थिंक काफी इफेक्टिव हो सकते हैं। So if Canada bowls first, वो प्रेशर डाल सकती है पाकिस्तान पे, क्योंकि उनकी बैटिंग आपको पता है कि कुछ खास फॉर्म में चल नहीं रही है। एंड जैसे मैंने पहले भी किया, इफ बाबर और रिजवान गेट आउट अर्ली तो फिर वो पूरा ऑर्डर वहां पे खुल सकता है। तो काफी एक्साइटिंग गेम यहाँ पे हो सकता है, specially if Canada bowl first. Remember to join us on Telegram at the rate fantasy cric pro. Final teams and updates आपको वहीं पे मिलेंगी। And like always like comment share जरूर करिए ताकि ये वीडियो और लोगों तक पहुंच पाए, एंड बेल आइकन जरूर हिट करिए ताकि आपको आगे के वीडियो के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। वेदर रिपोर्ट क्लियर है इस गेम के लिए, वापस एक पूरा मुकाबला देख सकते हैं। एंड पिच की हम बहुत बात कर चुके हैं, बार बार, एक बार, दो बार, दस बार, पर पिच का बिहेवियर बिल्कुल वैसा ही रहा है। 150 भी क्रॉस नहीं हुई। एक जो इंटरेस्टिंग बात है इस गेम में, हाई स्कोर इस पिच पे कौन सी टीम करा है? कनाडा करा है। 137 रन ये मार चुके हैं इस पिच पे, जो अब तक यहाँ पे हाई स्कोर है। किसी ने वो स्कोर अब तक पार नहीं किया, तो हू नोज वापस निकोलस कर्टन वो मूड में आ जाए तो वो स्कोर में भी वो ही पार कर जाए इनके लिए। कनाडा की बात करें तो एरन जॉनसन और नवनीत धालीवाल में दो एक्साइटिंग बैटर्स हैं इनके पास। फिर है Pargat Singh, Nicholas Kirton and Mowa, stable batters in the middle order. Kirton के पास बहुत सारे अटैकिंग शॉट्स भी। दिलप्रीत बाजवा एंड हेलिंगर में दो big hitters down the order and Saad bin Zafar भी थोड़ी बहुत बैटिंग कर लेते हैं। सिद्दीकी, सना और गॉर्डन को और डिटेल में डिस्कस करूंगा क्योंकि बॉलर्स का ये मुकाबला हो सकता है। पाकिस्तान की टीम को तो हम वैसे भी डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं before the India game, but फिर भी सारे प्लेयर्स को समझ लेंगे एक बार कि कौन से प्लेयर्स इस गेम में यहाँ पे इम्पैक्ट। तो चलते हैं towards team Pakistan first and यहाँ पे पहले पहले है आपके पास बाबर आजम, जिन पे सारी उम्मीदें होंगे वापस पाकिस्तान की कि कुछ तो कर जाएं। अब एक और बात याद रखने लायक कि ये दोनों टीम्स एक दूसरे के सामने नहीं खेले हैं, एक ही गेम खेला है 2008 में जो पाकिस्तान जीती थी, तब आई थिंक उसके अगले साल मोहम्मद आमिर एंड साद बिन जफर ने डेब्यू किया, तब तक तो ये सारे प्लेयर्स में से कोई भी उस टीम के इर्द गिर्द भी नहीं था, तो ऑफ कोर्स कोई आपको हेड टू हेड यहाँ पे देखने को डेटा नहीं मिलेगा। तो फर्स्ट बाबर आजम एक मैच में तेरह run at New York and versus Canada, जैसे मैंने कहा खेला नहीं है उन्होंने। उसके अलावा सामने काफी क्वालिटी बॉलिंग में कह सकता हूँ, स्पेशली जेरेमी गॉर्डन इन्हें परेशान कर सकते हैं। बट जैसे इनका और रिजवान का बैटिंग स्टाइल है, चाहे पहले बैटिंग करें या सेकंड, आप इन दोनों को छोड़ने का चांस तो नहीं लोगे, क्योंकि जिस तरीके की बैटिंग करते हैं ये ये हो सकता है कि पाकिस्तान को मैच हरा दें, बट फैंटेसी पॉइंट्स तो ज्यादातर हमें देखे ही जाते हैं। लास्ट गेम में भी आपने देखा रिजवान के बॉल्स और रन में कितना ज्यादा गैप था, सो आई थिंक वो हिसाब से सही है, प्लस दोनों कैच वैच ले लेते हैं ऐसी पोजीशन। फिर आते हैं यहाँ पे उस्मान खान की तरफ, एक एक्साइटिंग बैटर है, एक मैच में तेरह रन किए हैं एंड यहाँ पे कंडीशंस में थोड़ा स्ट्रगल कर सकते हैं। आसान बैटिंग कंडीशंस तो नहीं कह सकते उन्हें, जीएल टीम में एक दो टीम में ट्राई करेगा, बट बेस टीम में लेना मुश्किल होगा, स्पेशली क्योंकि फॉर्म हमने देखा नहीं अब तक।
फिर चलें आगे की तरफ। यहाँ है फखर जमान, एक मैच में तेरह रन, एक बड़ा सिक्स मारा था इंडिया के खिलाफ। इनका रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है, बट फिर से वही सीन है कि यहाँ पे पिच इतनी आसान नहीं है स्ट्रोक मेकर्स के लिए, एंड ये भी वही पसंद करते हैं कि स्टार्टिंग से आगे हिटिंग करें, तो आपकी बेस्ट टीम में लेना इनको भी काफी मुश्किल होगा। इफ्तिखार अहमद एक मैच में पांच रन, इन्होंने कुछ ओवर्स भी किए versus India, and high possibility कि इस गेम में भी ये कुछ ओवर्स कर जाए, तो वो हिसाब से एक वैल्यू पिक बन सकते हैं। एल्स सिर्फ फॉर बैटिंग तो आप नहीं ले पाओगे, बट पहले बैटिंग एंड सेकंड बॉलिंग में आई थिंक ये आपके लिए एक वैल्यू पिक बन सकते हैं, probably a differential in this game. Shadab Khan last match में एक भी ओवर बॉलिंग की नहीं की, बट प्रोबेबली इस गेम में बॉलिंग कर जाएं, क्योंकि Nicholas Kirton left handed batter है। हमने देखा है कि इमाद वसीम को कभी-कभार छुपाया जाता है in front of a left handed batter, तो वहां पे इनका रोल या इफ्तिखार का रोल बढ़ सकता है। बट जब आप सात बॉलिंग ऑप्शंस लेके चल रहे हो तो it's not easy for you, क्योंकि आपको ऊपर बाबर और रिजवान को भी लेकर जाना है, एंड ओवर्स तो बीस ही है। इमाद वसीम ये काफी शार्प स्पिनर है, स्टंप टू स्टंप रखते हैं बॉल को, एंड जो टॉप ऑर्डर है, टॉप ऑर्डर के सामने अगर इन्हें मौका मिल गया तो एक दो विकेट्स निकाल सकते हैं। आपको अगर याद है अकील हुसैन की स्पेल वर्सेस युगांडा, ऑफ कोर्स यहाँ पे बैटिंग उतनी खराब नहीं है, बैटिंग क्वालिटी उतनी खराब नहीं है, बट ऐसा कुछ वो रेप्लिकेट कर सकते हैं अगर वो स्टंप टू स्टंप लाइन यहाँ पे डाले, एंड पहले बैटिंग में मे बी मौका मिल जाए विद बैट, जिस तरीके से फॉर्म इनका इनकी टीम का चल रहा है। Azam Khan unlikely to play unless ये एक एक्स्ट्रा बैटर खिलाने की चाह रखते हैं। शाहीन अफरीदी एक good captaincy vice captaincy choice, चाहे पहले बॉलिंग करें या सेकंड, क्योंकि वो मूवमेंट पाएंगे with the ball and in type की कंडीशंस इनके लिए कंड्यूसिव रहनी चाहिए। लास्ट गेम में थोड़े से अनलकी थे, आई थिंक एक और विकेट उन्हें वहां मिल सकता था, बट दूसरे विकेट्स ले गए इनके लिए, तो ऐसा तो कुछ खास कंसर्न नहीं। मोहम्मद आमिर, इन्होंने अच्छी बॉलिंग की in the last game, and इन्होंने मैंने देखा एक दो कटर्स डाले जो बॉल गुड लेंथ पे रह के ऊपर सडनली बाउंस करी थी। अगर आप जडेजा का भी डिसमिसल देखोगे उस तरीके की डिलीवरी थी, एंड उस हिसाब से काफी इफेक्टिव रह सकते हैं ऑन दिस स्पेसिफिक पिच, क्योंकि उनकी नेचुरल लेंथ ही यहाँ पे गुड लेंथ है, so that will work in his favour. Haris Rauf, इनका फॉर्म नहीं था till the last game, but last game में आके तीन विकेट्स ले गए। अब इनके लिए क्या चीज चलेगी इनके फैक्टर में कि इनके पास रॉ पेस है, एंड कनाडा जैसी टीम उस रॉ पेस इतना खेलती नहीं, इतना रेगुलरली उस टाइप के रॉ पेस को, तो हेंस एक GL captaincy vice captaincy choice ये भी आपके लिए बंद कर आ सकते हैं। एक मैच में तीन विकेट्स ले चुके हैं जो वर्सेस इंडिया था। नसीम शाह, इन्होंने भी तीन विकेट्स लिए, ये भी सिमिलर कैटेगरी में आएंगे। ऑफकोर्स इनका कंट्रोल काफी बेटर है रॉफ से, तो आई थिंक जो पाकिस्तान के पेसर्स हैं यहाँ पे इनका रोल काफी की हो सकता है इन दिस गेम. मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि सोलह ओवर्स वहीं, वहीं से आएंगे, एंड बाकी के आपके जो चार ओवर्स है Imad, Shadab and maybe Iftikhar एक दो कर जाए। सो लेट्स सी कि ओवर्स का स्प्लिट क्या रहता है, काफी इंटरेस्टिंग होगा, बट मेरे हिसाब से तो Pakistan pacers seem little more बैंकेबल। अब चलते हैं कनाडा की तरफ, जैसे मैं करता आ रहा हूँ, जो भी छोटी टीम्स है उनके मैं सिर्फ की प्लेयर्स डिस्कस कर रहा हूँ, क्योंकि हमें भी पता है आप उनसे 2, 3 या एट बेस्ट 4 प्लेयर्स लेकर जाओगे। एंड इस टाइप के बॉलिंग पिच पे मैंने सोचा कि बॉलर्स पे ज्यादा फोकस किया जाए। उसके पहले आई थिंक एक जो स्टैंड आउट बैटर है निकोलस कर्टिन, इस पिच पे एंड इस ग्राउंड पे अगर किसी ने सबसे बेहतर परफॉर्मेंस की है विद द बैट वो है निकोलस कर्टिन। इनका बैटिंग स्टाइल पूरान की तरह अगर आप जाके हाईलाइट्स देखेंगे, थोड़ा पूरान के जितना शॉर्ट रेंज नहीं है बट थोड़ा ज्यादा लेग साइड डोमिनेंट है, वो एक तकलीफ हो सकती है, बट काफी अच्छे पिकअप शॉट्स खेलता है। तो एक player to watch out for grand league में अगर आपको लग रहा है कनाडा ठीक ठाक स्कोर बना देगी तो इनका इस पे काफी कंट्रीब्यूशन रह सकता है। डिलन हेलिंगर आई थिंक पहले बॉलिंग करेंगे तो डेफिनेटली मेरी साइड में रहेंगे। ये टाइप की पिच इन्हें बिल्कुल सूट करेगी क्योंकि ये डालते ही वो नेचुरल गुड लेंथ है एंड इनके चेंजअप्स यहाँ पे बॉल होल्ड करेगी and up and down bounce करेगी, तो काफी इफेक्टिव रह सकते हैं ये। उसके अलावा साद बिन जफर ये भी मेरी टीम में रहेंगे, चाहे पहले बॉलिंग करें या सेकंड, क्योंकि जिस तरीके की शार्प लाइंस डालते हैं बिल्कुल परेशान कर सकते हैं with his uneven bounce and यहाँ पे थोड़ा टर्न भी इन्हें मिला था in the game versus Ireland. Junaid Siddiqui, इनका रिकॉर्ड कुछ खास नहीं है बट मैंने जब इनकी बॉलिंग देखी इन द लास्ट गेम कुछ तो बात थी इनमें, मुझे लग रहा है कि ये जिस तरीके से बॉल फ्लाइट कर सकते हैं against a team like Pakistan जो मिडिल ऑर्डर में थोड़ी सी फ्रेजाइल है, वहां पे आके ये बिल्कुल इम्पैक्ट बना सकते हैं। तो कुछ टीम्स में इन्हें बिल्कुल ट्राई करिए, maybe not as captain vice captain but ये किसी की टीम में भी नहीं होंगे तो एज अ डिफरेंशियल बिल्कुल काम आ सकते हैं, स्पेशली अगर आप प्राइवेट लीग खेल रहे हो। जेरेमी गॉर्डन ये वापस on a back of a length डालते हैं। इन इनका मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस देखा था इन द लास्ट गेम, मैंने लगा कि यूएसए के सामने जो कनाडा का गेम था इनकी वजह से ही हारे, वो ये इनका कहना है, बट लास्ट गेम में बहुत ही बेहतर एंड इंप्रेसिव बॉलिंग की इन्होंने एंड मेरे हिसाब से कई बैटर्स को ये भी परेशान कर सकते हैं। तो पहले बॉलिंग करते हुए आपके लिए गेम पूरी तरीके से खुल जाएगा इफ कनाडा बॉल्स फर्स्ट, क्योंकि बहुत सारे ऑप्शंस आपके लिए वहां पे है, बिकॉज बॉलिंग तो इनकी काफी क्वालिटी है। कलीम सना ये पाकिस्तान से ही है एंड बाबर आजम को आउट किया इन्होंने फर्स्ट क्लास मैच में जब ये पहले वहां पे खेलते थे डोमेस्टिकली। इनके लिए प्रॉब्लम क्या होगी, हमने देखा है कि यहाँ पे जो बॉलर्स फुल लेंथ पे नेचुरली डालते हैं वो थोड़ी सी मार खाते हैं, भाई जब आप बैक ऑफ लेंथ डालते हो तो बॉल मारना काफी मुश्किल है because of the uneven bounce. इनका नेचुरल लेंथ फुल है बट मैं ऐसा नहीं कहूंगा कि पूरी तरीके से आप रूल आउट कर सकते हो, बट मे बी उतना इंपॉर्टेंस ना हो in comparison to the other bowlers. तो ये रहे आज के की प्लेयर्स। अब बनाते हैं हमारी आज की fantasy. So we start with the keeping section here and Mohammad Rizwan होंगे आपके लिए एक फिक्स पिक, बाबर आजम भी मेरे हिसाब से एक फिक्स्ड पिक होंगे इस मुकाबले में। तो ये दो होंगे आपके लॉक पिक्स इस सेक्शन से। ऑलराउंडर सेक्शन से डिलन हेलिंगर, क्योंकि आपको बैट एंड बॉल दोनों से वैल्यू मिलेगी। साद बिन जफर भी बहुत ही इंप्रेसिव पिक हैं, जिस तरीके से बॉलिंग करते आ रहे हैं तो डेफिनेटली साइड में रहेंगे। उसके अलावा पाकिस्तान के चार पेसर्स, जैसे मैंने कहा इनका रोल यहाँ पे काफी इंपॉर्टेंट हो सकता है, तो मैं किन्हीं पे भी चांस नहीं लूंगा। And Jeremy Gordon bowling first या बॉलिंग सेकंड दोनों में इनका रिकॉर्ड काफी अच्छा है। तो मेरे हिसाब से ये जो नौ प्लेयर्स है, आप जब अपनी ग्रैंड लीग्स की भी टीम्स बना रहे हो तो प्लेयर्स इनके अराउंड ही आप रोटेट करोगे। अब इसके अलावा आप बाकी के स्लॉट्स कैसे भरोगे?
मेरे हिसाब से Pakistan bat first and bowl second, Imad Wasim बहुत ही यूजफुल पिक रहेंगे। एंड हमने देखा है कि शदाब पे इतना भरोसा नहीं दिखाया जा रहा है विद द बॉल, तो मेरे हिसाब से वो जो चार ओवर्स बचे हैं एक्सेप्ट फॉर द पेसर्स, उसमें से एटलीस्ट दो से तीन इमाद वसीम को करने चाहिए। तो अगर एक विकेट भी ले गए तो आपके लिए ड्रीम टीम वाला काम वहीं पे हो जाएगा। एंड जो लास्ट स्लॉट है, इफ पाकिस्तान बैट फर्स्ट मैं जाऊंगा with Fakhar Zaman, while if Pakistan are batting second उस केस में आप जा सकते हो विद एन एक्स्ट्रा पेसर। यहाँ पे कलीम सना हो सकते हैं एक अच्छी पिक। सो थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ मैं on on that last slot for now. अभी के लिए मैं कलीम सना को रख रहा हूँ, कीपिंग इन माइंड कि यहाँ पे बॉलिंग ट्रैक है तो मे बी बॉलर्स को ज्यादा फेवरेबिलिटी मिले। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए तो कोई स्ट्रेट फॉरवर्ड पिक्स तो नहीं होंगे इन दिस गेम, बट मेरे हिसाब से नसीम एंड शाहीन ही होंगे आपके लिए वो टॉप पिक्स। पाकिस्तान पहले बॉलिंग करती है तो हैरिस रऊफ क्योंकि डेथ में डालते हैं आपके लिए अच्छी वैल्यू दे सकते हैं। ये ऐसे टाइप का गेम होगा कि दोनों साइड से हो सकता है मिला के सोलह सत्रह विकेट यहाँ पे गिर जाए, स्पेशली अगर पाकिस्तान अपने वही बेकार बैटिंग फॉर्म में आए वापस। तो ये रही हमारी आज की team. Just predict in the comments आपको क्या लगता है आज कितने रन बनाएगी पाकिस्तान इन टोटल, क्योंकि वही है आज की मिस्ट्री क्वेश्चन। एंड uh, उसके अलावा आपको आप सब ने ये भी मांगा कि हम कौन से रोटेशंस कर सकते हैं इस गेम में एंड क्या सिनेरियोज में। तो एक तो है उस्मान खान, अगर ये टीम पहले बैटिंग करती है, हमने देखा है कि बैटिंग कंडीशन जब बॉल हार्ड रहता है थोड़ा सा बेहतर रहता है to bat on, and Usman Khan आएंगे एट वन डाउन तो थोड़ा सा वहां पे कंट्रीब्यूट आपको करके दे सकते हैं। तो अगर आपको लग रहा है बाबर या रिजवान में से एक जल्दी आउट हो जाए तो उस्मान का रोल वहां पे बन सकता है। In the batting section Fakhar की बात हमने ऑलरेडी कर ली एंड निकोलस कर्टन की बात भी हमने कर ली। एरन जॉनसन एंड नवनीत धालीवाल के लिए मेरे हिसाब से कंडीशंस आसान नहीं होंगे अनलेस एंड अनटिल कहा जाए कि एक out and out batting track है जो अब तक तो हमने यहाँ पे देखा नहीं है। ऑलराउंडर्स की बात की जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं साद बिन जफर, हेलिंगर एंड इमाद वसीम को हम ऑलरेडी ले चुके हैं। If we get any hint that Shadab will bowl and अगर वो सेकंड बॉलिंग कर रहे हैं तो मैं इन्हें टीम में लूंगा। Iftikhar Ahmed if he bats first will be in my side. Bowling section से तो ऑलरेडी हम की प्लेयर्स को कवर कर चुके हैं। Junaid Siddiqui if he is bowling first कुछ टीम्स में आप बिल्कुल ट्राई कर सकते हो। तो ये रहे हमारे आज की की पिक्स। आई होप आप सभी को ये प्रीव्यू पसंद आया हो। एकदम शॉर्ट एंड स्वीट रखा है, not try to overstretch it. हमें वॉच टाइम से परवाह नहीं है, बट आपको वैल्यू मिल जाए वही सबसे जरूरी बात है। And remember to sign up on Exchange22. अब तक यहाँ पे पिक्स लाइव नहीं हुई है, हेल्थ एंड्स मैं शेयर नहीं कर पा रहा हूँ, बट आप साइन अप कर सकते हैं। जैसे मैंने आपको कहा लास्ट गेम में भी मैंने यहाँ पे काफी अच्छा प्रॉफिट कमाया, not only from the buys and sells but even by buying the multi baggers. तो मैंने जैसे बताया था ग्रुप पे भी कि मैंने सिर्फ एक ही शेयर लिया था, वो था केशव महाराज का, जहां से मुझे 275 मिले। हर शेयर होता है दस रुपए का, बाकी के मैंने चौदह शेयर फुल्ली वेस्ट है, फिर भी वो एक शेयर से ही इतना ज्यादा प्रॉफिट हो गया। आप देख सकते हैं यहाँ पे 125 का प्रॉफिट, एक दो और शेयर लिए होते तो पता नहीं क्या हो जाता।
But that is the beauty. Basically यहाँ पे क्या होता है, जो भी हाईएस्ट पॉइंटेड प्लेयर है वो हिसाब से आपको यहाँ पे रिटर्न मिल जाता है। यही अगर नॉकिया होते हैं तो अगर तो अप्रोक्सीमेटली अबाउट 10 टाइम रिटर्न मिल जाता है। एंड बाय एंड सेल में ऑफकोर्स थोड़ा ज्यादा सेफर है। पूरी वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ इस बात पे, अगर आपको देखनी है तो how to play on Exchange22 हमारे चैनल पे ऑलरेडी अपलोड है। Remember to join us at the rate fantasy cric pro on Twitter and Telegram for the final teams and updates, and bell icon जरूर हिट करिए ताकि आगे की वीडियोस के नोटिफिकेशंस आते रहें। जल्दी मिलेंगे एक और प्रीव्यू के लिए। Thank you so much for tuning in.